साध्वी जी, आपका स्वागत है gyan jyoti darpan में। और आज आप जो अयोध्या का महान समारोह अटेंड करने के पश्चात में कैलाना नीलकंठ महादेव मंदिर में आप पहुँचे हैं, तो पहली प्रतिक्रिया क्या है, कैसा लगे आपको वहाँ?
प्रणाम, नमो नारायणा। कैसे हैं आप सब? मैं अपना छोटा सा परिचय दे दूं। वैसे भी आप कई बार मुझसे आमने सामने रूबरू होते रहे हैं और इसमें जो है कई बार धर्म की चर्चा हुई है परवाना जी के साथ, लेकिन आज मैं जो आप सबके सामने रखने जा रही हूँ वो बहुत ही अहम है और मेरे संपूर्ण देशवासियों के लिए, संपूर्ण भक्तजनों के लिए जो संदेश है, मैं चाहती हूँ कि उसको अपने जीवन में अपनाएं और आगे बढ़ें। मैं अयोध्या गई हूँ, भगवान श्री राम के भव्य विशाल, ये समझिए कितना विशाल कहूँ, समुद्र भी छोटा है उनकी लीलाओं का वर्णन, उनके चरित्र का वर्णन करने के लिए, क्योंकि मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम ने सदैव अपने आचरण, अपने सदाचार, अपने चरित्र को मर्यादा में रखते हुए इस धरातल पर मनुष्य रूपेण भी अपने आप को ऐसे मर्यादाओं में बांधे रखा और मनुष्य रूप में सारी लीलाओं का उन्होंने अपने जीवन में व्याख्यान किया। मैं अयोध्या में जाने के बाद ऐसा महसूस कर रही थी कि जैसे हम अयोध्या नहीं स्वर्ग में विराजमान हूँ और मेरे ram lalla फिर से राम राज्य स्थापित करने के लिए इस धरातल पर आए हूँ। कई दिन का मेरा सफ़र रहा, वहाँ बहुत सारे भक्तजनों से, बहुत सारे मंत्रियों से मुलाकात हुई। उसके बाद मैं अपने गांव कैलाना आई, नीलकंठ महादेव मंदिर आने के बाद यहाँ भी सबको बताया कि मैं वहाँ पर भाई अपने हरियाणा की मिट्टी गई है। क्यों? क्योंकि मैं चाहती हूँ कि जहाँ हम रहें वहाँ की धरती पावन हो, वहाँ के लोग सुखी रहें, और यही हमारा उद्देश्य है। यहाँ पर उसके बाद हमने संकीर्तन, जागरण, जन्माष्टमी के पावन पर्व पर हमने संकीर्तन रखा। आज हमारा देश नशे की तरफ बढ़ता जा रहा है, लेकिन हम इसमें अपने आप को धरातल से ख़त्म करते जा रहे हैं।
कल भी कुछ हमारे साथ ऐसा ही हुआ। जब संकीर्तन का समय था तो उस दौरान दो असामाजिक तत्व, जिनके मैं नाम तो नहीं बोलूँगी, आए। उससे पहले भी कई असामाजिक तत्व आते रहे हैं और इनसे जान मानहानि और सब चीज़ों का नुकसान होता है। भक्तगण डिस्टर्ब होते हैं, परेशान हो जाते हैं। उन्होंने उसी दौरान नशे की हालत में उस चीज़ को रोकने के लिए दबाव बनाया। तभी सभी भक्तों ने मिलकर इस बात का पे रोक लगाई कि भाई आप लोग इस प्रकार से क्यों कर रहे हैं। लेकिन फिर भी वो लोग अभद्र भाषा का प्रयोग करने लगे। नशे की लत में लोग इतने व्याकुल हो चुके हैं कि उनको ये पता नहीं है कि उनका जीवन किस ओर जा रहा है। इसी से ही जान मान की हानि होती है, इसी से शरीर की हानि होती है। जिस प्रकार से आप देख रहे हैं कि आज जो सही कार्य करता है उसको समाज में किसी ना किसी अपराध में या किसी ना किसी उसमें फंसा कर मार दिया जाता है। कुछ इसी प्रकार की गतिविधियां हमारे साथ चल रही हैं। तो यदि हमें कोई परेशानी होती है तो उसमें वो असामाजिक तत्व अपनी अहम भूमिका निभाते हैं। इसीलिए हमें समाज में जागरूक होना बहुत ज़रूरी है। मैं चाहती हूँ, मेरा सबसे निवेदन है कि हम भगवान श्री राम के चरित्र को अपनाकर मर्यादाओं में रहें। अपने पावन धरा, हम नए नए मंदिर खड़े करते हैं, नए नए अस्पताल बनाते हैं, लेकिन क्या हम इन्हीं मंदिरों में वाकई में भगवान की उपस्थिति चाहते हैं? क्या हम चाहते हैं कि हमारे जीवन में भी धर्मपरायण हो या हमारा आचरण भी शुद्ध हो, हम भी वास्तविकता में समाज से जुड़े, अच्छे कार्य करें? उस ओर रुझान ना लेकर हम उसी गलत चीज़ को बढ़ावा देते हैं और जिसमें कि जो असामाजिक तत्व है वो अपना कार्य करते हैं। अगर महाभारत में द्रौपदी चीर हरण के समय युधिष्ठिर और पांच पांडव बड़े बड़े महारथी चुप ना होते तो शायद महाभारत की रचना ना की जाती। हमारा फर्ज है धर्मो रक्षति रक्षिताम, हमें धर्म की रक्षा करनी है और उसके लिए यदि हम शास्त्र ही नहीं शस्त्र भी उठा लें तो हमें कोई परेशानी नहीं है, क्योंकि मरता क्या ना करता, स्वयं को बचाने के लिए यदि हम किसी गतिविधि को अपनाते हैं तो उसमें हम दोषी नहीं होंगे।
और हम खुले तौर पर इस बात को बोल रहे हैं कि ऐसा मंदिर परिसर में कुछ समय से घटित हो रहा है, इसीलिए जागरूक हो जाएं और असामाजिक तत्वों पर तुरंत नियंत्रण कसा जाए। भारत सरकार इन तत्वों को रोके और आगे से नशा मुक्ति पर अभियान चलाए। यही मेरा निवेदन है। हम राम कृष्ण नाम लेते हैं लेकिन उनके जीवन में आचरण को नहीं अपना पाते, तो मैं चाहती हूँ कि सभी उस आचरण को अपनाकर आगे बढ़ें।
साधु जी, आप अपना पूरा नाम, पद और स्थान की जानकारी हमारे दर्शकों को दें और अंत में जो आपका संदेश है वो भी पहुँचे।
जी, मेरा नाम Radhika Nand Saraswati है। मैं वर्तमान में हरियाणा में सोनीपत ज़िले के ग्राम कैलाना में श्री महंत की गद्दी पर आसीन हूँ, नीलकंठ महादेव मठ के अंदर। इसे मंदिर परिसर कहिए, आश्रम कहिए, स्वर्ग बनाना और बिगाड़ना अपने हाथ में है। और पूरे गांव की सहमति से काफ़ी साधु समाज वह और काफ़ी बड़े बड़ी गतिविधियों से मैं इस गद्दी पर आसीन हुई हूँ। तो इसीलिए मैं यही चाहती हूँ कि मैं इसकी मर्यादा को बना के रखूँ और लोग भी इसकी मर्यादा को बनाने में मेरा सहयोग करें।
बहुत बहुत शुक्रिया। दोस्तों, gyan jyoti darpan के ऊपर आपने ये जो व्याख्यान सुना है, आपका ज्ञानवर्धन होगा। आप सबका जीवन खुशहाल हो। हमारे बहुत बहुत आप सबके लिए शुभकामनाएं।
बहुत बहुत धन्यवाद।